हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बिना मोल्ड बिना सांचा का एकदम market jaisa papad. ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और सबसे ख़ास बात ये है कि ये घर के सामान से यानी चावल के आटा से मैंने इसे बना के तैयार किया है। ये देखने में जितना सुंदर लग रहा है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस पापड़ की रेसिपी को मैंने कैसे बनाया है देख लेते हैं। इस पापड़ को बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर कढ़ाई रख लेंगे और इसमें पानी डालेंगे। तो पानी हम नाप के कप से दो कप डालेंगे। आप घर का कोई कटोरी कप ले लीजिएगा, उसी से चावल का आटा भी नापना है और पानी भी। अब हमने इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया, इसको पानी में अच्छे से घोल लेंगे यानी डिजॉल्व कर लेंगे। और यहाँ हमने ले लिया है दो पिंच पापड़ खांड, इसको भी डाल देंगे। अगर जो आपके पास पापड़ खांड ना हो तो इसमें दो पिंच मीठा सोडा, जिसे खाने का भी सोडा कहते हैं, डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। अब इसमें अच्छा सा उबाल आने का इंतज़ार करते हैं। तो ये लीजिए, पानी में उबाल भी बहुत अच्छा आ गया है। इतना ही उबलता हुआ पानी हमें इस रेसिपी के लिए लेना है। तो अब हम डालेंगे चावल का आटा। तो जिस कप से या बर्तन से आपने पानी लिया है उसी से टोटल डेढ़ कप चावल का आटा डाल देना है। यानी हमने दो कप पानी लिया है तो डेढ़ कप चावल का आटा डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और गैस का फ्लेम एकदम लो रखना है। लो फ्लेम पे इसको अच्छे से मिक्स करते हुए इसको डो फॉर्म तक पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है, पानी अब इसमें बिल्कुल नहीं है। तो अब हम इसे ऐसे ही ढक के पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। पहले स्पैचुला को साफ़ कर लेते हैं। ढक के रखने से ये जो चावल का आटा है बहुत अच्छे से फूल जाएगा और सेट हो जाएगा। तो इसे पाँच मिनट बाद अब हम अलग बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और जिस बर्तन में हम ट्रांसफ़र करेंगे उसे तेल या घी से पहले से ही ग्रीस कर लेना है ताकि ये चिपके नहीं। अब हम हाथों को भी अच्छे से ग्रीस कर लेंगे या हल्का सा पानी लगा लेंगे। पहले हम थोड़े से डो को साइड में रख देंगे और इसे ढक देंगे, क्योंकि हवा लगने से चावल का आटा सूख जाता है। तो जो ज़्यादा वाला डो है इसको हम ऐसे मसलते हुए बिल्कुल स्मूथ चिकना डो बना के तैयार करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही परफेक्ट डो बन गया है। अब हम इसे भी ढक के साइड में रखेंगे ताकि ये सूखे नहीं। और जो हमने थोड़ा सा डो अलग रखा है उसको ले लेंगे। इसमें थोड़ा सा हम फूड कलर ऐड करेंगे, क्योंकि हम मार्केट जैसे पापड़ बना रहे हैं तो इसे दो कलर में बनाना है। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर दिया। अब इसको मसलते हुए इसका भी स्मूथ सा डो बना के तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा ये भी डो परफेक्ट बन के तैयार हो गया है। तो इसे भी हम ढक के फिर साइड में रख देंगे और जो हमने वाइट डो ढक के रखा है इसको ले लेंगे।
अब इसको हाथों में लेंगे, इस तरीके से सिलेंडर शेप में बना लेंगे और इसे दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। तो एक पार्ट को हम ढक के साइड में रख देंगे और इसको एक लेके ऐसे हम प्लेटफॉर्म पर गोल करते हुए फ्लैट करेंगे और बेल के हल्का सा इसको बड़ा कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से बेलते हुए थोड़ा सा हम इसे बड़ा कर लेंगे, बहुत पतला नहीं बेलना है, हल्का सा मोटा ही इसको रखना है। तो इस तरीके से मैंने इसको इतना बड़ा बेल के तैयार कर लिया है और थोड़ा सा चौकोर में ही बेला था। अब इसको बीच से ऐसे फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से फोल्ड करने के बाद हल्का सा इस पर बेलन चला के इसको भी अच्छे शेप में बना लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से इतना मोटा हम रखेंगे और जो कलर वाला हमने डो रखा है इसको भी फ्लैट करके और इसको भी बेल के तैयार करेंगे। तो जितना हमने वाइट डो को मोटा रखा है उससे हल्का सा ये पतला इसको बेल के तैयार करेंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसको थोड़ा सा पतला ही बेल के तैयार किया है। यानी रोटी जैसे हम बनाते हैं तो दो रोटी जितनी मोटी होती है उतना ही मोटा इसे बेल के तैयार कर लेना है। अब हम वाइट डो को बीच में रखेंगे और फ्रेंड्स इसी के बराबर हम इसको काट लेंगे, यानी जितना ये लंबा है उतना ही लंबा इसको काट लेना। दोनों साइड से जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको काट के निकाल देंगे इस तरीके से, और यहाँ जो एक्स्ट्रा है इस साइड से भी काट के निकाल देंगे, क्योंकि पिंक वाले को भी चौकोर ही शेप में रखना है। ये देखिए, इस तरीके से ऐसे काट के रख लेना है। तो वाइट पार्ट को हम साइड में रख देंगे और यहाँ हमने एक स्केल ले लिया है, इसी से बराबर बराबर पट्टी हम काट लेंगे। ये देखिए, कुछ इस तरीके से बराबर पट्टी काट लेना है। आप चाहें तो नाइफ़ की हेल्प से भी काट सकते हैं, लेकिन स्केल से बहुत आराम से कट जाएगा और पट्टी भी एक जैसे कट के तैयार होगी। तो इसी तरीके से सारे पट्टी को हमने काट के निकाल लिया है। यहाँ जो पट्टी एक्स्ट्रा बच जाएगी उसका क्या यूज है मैं आगे वीडियो में दिखाऊंगी। तो इतनी सारी पट्टी हमने अलग कर ली है। अब वाइट पार्ट को हमने ले लिया है, इसको भी उतना ही चौड़ा काटना है जितना चौड़ा हमने पिंक पट्टी को काट के तैयार किया है। तो इस तरीके से तीन पट्टी इसमें से निकली है, आप देख सकते हैं। तो अब हम वाइट पट्टी को सबसे नीचे रखेंगे और उसके ऊपर पिंक पट्टी को इस तरीके से रखेंगे। आप चाहें तो यहाँ पानी से अच्छे से गीला करके तब आप रखेंगे तो बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। तो इस तरीके से एक पट्टी वाइट और एक पट्टी पिंक ऐसे रख के हमने इस तरीके से दो पट्टी पिंक कर लिया है, तीन पट्टी वाइट, और इसे चारों तरफ से इक्वली सेट कर लेना है हाथों से दबाते हुए। तो ये बहुत अच्छे से सेट हो गया है। यहाँ मैं नाप के दिखा देती हूँ, इधर से जितना चौड़ा है उतना ही चौड़ा इधर से भी है। ये देखिए, अब हम इसे साइड में रखेंगे और जो दूसरा पार्ट है उसको भी हम इसी तरीके से बना के तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ हमारा दोनों पट्टी बन के तैयार हो गया है और जो पिंक वाली पट्टी बच गई थी यानी डो, तो उसका हमने ऐसे गोल सा बना लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ, इसे पका लेते हैं। तो गैस पर हमने पहले से ही पानी रख दिया था गर्म होने के लिए। अब इसमें हम उठा के एक जाली वाला बर्तन रखेंगे और उठा के इसको इस तरीके से रख देंगे ताकि स्टीम पर ये अच्छे से पक जाए। तो अब हम इसे ढक के कम से कम 10 मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से स्टीम पर पकाएंगे। अगर जो अच्छे से नहीं पकेगा तो आपका पापड़ फट जाएगा, टूट जाएगा। तो इसे अच्छे से पकाना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अच्छे से पकेगा तो ये बिल्कुल नहीं टूटेगा, बिल्कुल नहीं फटेगा। तो ये अब ठंडा हो चुका है। 10 मिनट हमने इसे पका लिया था लो टू मीडियम फ्लेम पर और अब इसे काट लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अच्छे से ठंडा करने के बाद ही इसको काटिएगा। तो सबसे पहले मैं पिंक वाले को काट लेती हूँ। तेज नाइफ से इसको काट लेना है। इस तरीके से पतला पतला आप काट सकते हैं, जिससे बिल्कुल मार्केट वाला इसमें लुक आएगा। ये देखिए, इस तरीके से सारे पापड़ को काट लेना है और जो मैंने पट्टी वाला पार्ट बनाया है उसको भी काट के दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, ऐसे पतला पतला काट के इसको धूप में सुखा लेना है। तो नाइफ़ को अच्छे से तेल से ग्रीस करते रहिएगा बीच में और इसको ऐसे काट लेना है। तो इस तरीके से सारा मैं काट के फिर आपको दिखाती हूँ। बहुत ही सुंदर, बिल्कुल मार्केट जैसे ये पापड़ बनके तैयार होता है। तो यहाँ मैंने काट लिया है और इसे धूप में डाल दिया है सूखने के लिए। ये देखिए, तो फ्रेंड्स, ये एक दिन की धूप में बहुत अच्छे से सूख जाएगा। अगर जो बहुत पतला काट के तैयार करेंगे, ये बहुत अच्छे से सूख गया है। ये देखिए, ये चावल के आटा से बिल्कुल market jaisa papad हम घर पर बना सकते हैं और बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होता है। तो चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के बाद देखते हैं कि ये कितना फूलता है, कैसा दिखता है। तो यहाँ पहले से मैंने कढ़ाई रख दिया था, इसमें तेल भी डाल दिया है, गरम हो चुका है। अब इसमें थोड़े से पापड़ डाल के और इसको फ्राई करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छा ये फूल के साइज में भी डबल हो जा रहा है और देखने में भी बिल्कुल वही मार्केट वाला ही लुक आ रहा है, जैसे लग रहा है हमने इसे मार्केट से ख़रीद के लाया है, बिना मशीन मोल्ड का इसको घर पर हम बना के तैयार किए हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने बहुत थोड़ा सा पापड़ फ्राई किया है। आजकल घर में बहुत ज़्यादा फ्राई पापड़ हो गए हैं। तो इस तरीके से ये बहुत ही क्रंची क्रिस्पी पापड़ बन के तैयार होता है। तो फ्रेंड्स, पापड़ की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा। अगर आपको पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर करिएगा। मिलते हैं ऐसे ही लेटेस्ट और यूनिक रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय Shri Hari, thank you for watching.